हेलो एवरीवन, तो आप सबका दोबारा से स्वागत है मेरे चैनल पे यानी कि Shaahi Aroma पर। तो आज हम बनाएंगे एक बहुत ही मज़ेदार रेसिपी जिसको खाकर आपका मन बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएगा और आपका जब भी मीठा खाने का मन करेगा ना तो आप ये ज़रूर बनाएंगे, क्योंकि इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी होता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मेरे यहाँ ये मिठाई आई थी जो मेरे गेस्ट लेकर आए थे और ये थोड़ी सी बच गई है। तो देखिए ये कुछ बर्फ़ी के पीसेस हैं जो ये बच गए हैं, तो बस मैं ज़्यादा नहीं लूँगी, सिर्फ ये दो पीस बर्फ़ी के लूँगी और इसी से हम ये रेसिपी बनाएंगे। तो देखिए मैंने दो पीस ले लिए हैं। तो अब ये मैंने कद्दूकस लिया है और इन बर्फ़ी को अब मैं ऐसे कद्दूकस कर लूँगी, जिससे क्या है ना ये थोड़ा बारीक हो जाए। हम अगर हाथों से मैश करेंगे तो थोड़े से लम्स रह ही जाते हैं, तो उसको अवॉइड करने के लिए मैंने इसको कद्दूकस में कसा है और देखिए कितना अच्छे से कस गया है। तो अब मैंने यहाँ पर ये ग्राइंडिंग जार लिया है जिसमें हम कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। तो मैंने ये चार से पाँच काजू लिए हैं और इसमें ऐड करेंगे बादाम, ये भी मैंने सिर्फ चार ही लिए हैं। और ये पांच मैंने पिस्ता ऐड किए हैं, ये अनसॉल्टेड पिस्ता है यानी कि फीके वाले पिस्ता हैं। और इसमें मैं ये ऐड करूँगी एक हरी इलायची। अगर आपके पास ये हरी इलायची नहीं है और इलायची का पाउडर है आप वो भी ऐड कर सकते हैं, पर मेरे को तो इसे मिक्सी ग्राइंडर में ही क्रश करना था तो इसलिए मैंने इसमें साबुत वाली इलायची ही ऐड कर दी है। तो अब हम इसको अच्छे से पीस लेंगे, मतलब दरदरा से थोड़ा सॉफ्ट होना चाहिए इसका। आप चाहे तो दरदरा भी रख सकते हैं, पर अगर ये ज़्यादा आप बारीक पाउडर पीसेंगे ना तो इसमें इसका बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। तो नट्स का पाउडर रेडी है। अब हम इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे इस कद्दूकस की हुई बर्फ़ी पर। अब मीठे के लिए हम इसमें ऐड करेंगे ये Shakkar, या आप इसकी जगह पिसा हुआ गुड़ भी ले सकते हैं या फिर कद्दूकस में गुड़ को भी कस सकते हैं। वैसे बर्फ़ी में पहले से चीनी है तो इसलिए मैंने यहाँ पर सिर्फ एक ही चम्मच ये Shakkar ऐड की है, क्योंकि जो बर्फ़ी में चीनी है ना वो थोड़ी कम रह जाती है अगर हम ये वाली रेसिपी बनाते हैं, तो इसलिए मैंने इसमें सिर्फ एक चम्मच ही ये Shakkar ऐड की थी। अब हम इन सारे Ingredients को अपने हाथों से बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए जो भी हमने इसमें Ingredients ऐड करे हैं। अब ये देखिए ये मैंने गेहूं का आटा लिया है, यानी कि मैंने ये आटा पहले से ही गूंद लिया था। सिंपल मैंने जैसे रोटी बनाते हैं ना या कोई पराठा बनाते हैं उसके लिए आटा गूंदते हैं, तो मैंने ऐसे ही ये आटा गूंद के पहले रेडी कर लिया था। तो देखिए अब मैंने यहाँ पर एक लोई बना ली है और ये जस्ट इतनी लोई है, मतलब नींबू से थोड़ी बड़ी है ये लोई। और पराठा बनाने के लिए आप जैसी भी लोई लेते हैं आप वैसे वाली लोई ले सकते हैं। और सूखा आटा लगा के मैंने इसको थोड़ा सा बेल लिया है और इस तरह से मैं थोड़ा सा सूखा आटा ऊपर की तरफ लगाती हूँ, जिससे कि ये जो हम स्टफिंग फिल कर रहे हैं ये चारों तरफ अच्छे से फैल जाए और ये बाहर ना निकले। तो मैंने ये थोड़ी सी स्टफिंग इसमें रख ली है और इस तरह से हम बिल्कुल बारीक बारीक लेकर ऐसे लोई को बंद कर लेंगे।
तो देखिए हमने ये बिल्कुल अच्छे से बंद कर लिया है और अब हम इसको बेलेंगे, ज़्यादा मोटा नहीं बेलेंगे। अगर आपको पतले पराठे पसंद हैं तो आप इसको पतला बेलें, अगर आपको थोड़े मोटे पराठे पसंद हैं तो आप इसको मोटा बेलें। ये बिल्कुल आप पर डिपेंड करता है कि आप इसको कैसा बेलते हैं। टेस्ट इसमें फिर भी बहुत ही ज़्यादा tasty आएगा। तो देखिए मैंने ये बिल्कुल अच्छे से बेल लिया है और ये मैंने थोड़ा पतला बेला है क्योंकि मैं पतले पराठे खाती हूँ। और अब मैं इसको सेक लूँगी देसी घी से। देसी घी से इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, पर आपके प्रेफरेंस के ऊपर है ये भी कि अगर आप इसको रिफाइंड ऑयल से सेकना चाहते हैं तो आप उससे भी सेक सकते हैं। तो देखिए अब इसको बिल्कुल अच्छे से हम सेक लेंगे कि ये क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए इस पर। और ये देखिए कितना tasty लग रहा है। और ऐसे ही करके हम दूसरा पराठा भी बना लेंगे। देखिए इसको बनाना ना बहुत ही ज़्यादा आसान है, कोई भी इसमें मेहनत नहीं लगती है बनाने में और ये इतना tasty लगता है ना कि आप बाहर की ना कोई भी मिठाई लाना भूल जाएंगे। अगर आपके पास बर्फ़ी या कोई भी मावे वाली मिठाई बचती है ना आपके घर में, या आपके गेस्ट लाते हैं, कोई भी लाते हैं, तो आप ये ज़रूर बनाएं। और जिस जो तरीका मैंने आपके साथ शेयर किया है आप इसी तरीके से बनाएं, फालतू कुछ इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। जो जो Ingredients मैंने इसमें ऐड किए हैं सिर्फ उनको ही ऐड करें और ये पराठा बनाएं। और ये खाने में इतना ज़्यादा tasty लगता है, एक तो ये इतना ज़्यादा कुरकुरा बनता है और जो इसके अंदर स्टफिंग है और उसमें जो इलायची डाली है, ड्राई फ्रूट्स डाले हैं, उससे इसमें और भी ज़्यादा बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। और इस तरह से क्या होता है ना कि जो भी आपकी मिठाई है वो भी वेस्ट नहीं होती है। तो मेरे को एकदम से ना ये आइडिया आया कि मैं इस बची हुई बर्फ़ी का क्या करूँ, तो मैंने ये बनाया और ये जब मैंने सबको खिलाया ना तो सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो अभी कुछ बर्फ़ी वैसे बच गई थी मेरी, जैसे कि आपने ये देखा था कि अभी डब्बे में मेरी और भी बर्फ़ी बची हुई है, तो उस वाली बर्फ़ी से मैं अब और आगे भी कोई और रेसिपी बनाऊंगी। तो बैक टू बैक आपके पास वो रेसिपीज़ आती रहेंगी। आप मेरे चैनल को फॉलो करें और साथ ही में इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और प्लीज़ ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें आप। बाकी अगर आपके घर में कोई भी मिठाई बच जाती है तो आप मुझको कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप उस मिठाई का क्या बनाएं। मैं उसी मिठाई से कोई ना कोई आपको रेसिपी ज़रूर बताऊंगी जिससे कि आपकी बची हुई मिठाई वेस्ट ना होए। तो देखिए ये पराठा मैं आपको तोड़ के और बीच में से दिखाती हूँ। ये देखिए सारा जो khoya और मावा है ना, ये इस पे बिल्कुल देखो दोनों तरफ लग चुका है और ये इतना कुरकुरा और tasty बनाता ना कि मैं आपको क्या ही बताऊं कि बाज़ार वाली कोई भी मिठाई ना इसके आगे पक्का फेल है। और इतनी ज़्यादा tasty लग रही थी ये कि जब आप ये बनाएंगे ना अपने घर में तो आप ये कहेंगे हाँ सच में बहुत ही ज़्यादा tasty थी और हम ये दोबारा बना के ज़रूर खाएंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.